जय माता दी वृषभ राशि। उनतीस जनवरी दिन सोमवार, शुक्र का नक्षत्र परिवर्तन और सभी सितारे होंगे आपके साथ, बड़ी तरक्की और उन्नति हो जाएगी शुरू आपकी। बेहद दुर्लभ संयोग बनने वाला है दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक बने रहे। पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दैनिक राशिफल के लिए। चलिए जानते हैं तिथि नक्षत्र के बारे में। देखिए, कल उनतीस जनवरी दिन सोमवार, चंद्रमा का जो संचार है दोस्तों वो कन्या राशि में रहेगा। शनि और चंद्रमा एक दूसरे के सातवें भाव में कल रहेंगे, तो इसकी वजह से समसप्तक राजयोग बनेगा जो वृषभ राशि के जातकों के लिए काफी फायदेमंद रहेगा। और कल माघ मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि और इस तिथि को गणेश संकष्टी चतुर्थी का व्रत किया जाता है। गणेश संकष्टी चतुर्थी तिथि के दिन समसप्तक राजयोग का बनना और शोभन योग जो कि ब्रह्मा जी का और गुरु बृहस्पति का योग माना जाता है और पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र का शुभ संयोग बनने से संकष्टी चतुर्थी पर सभी संकट दूर होंगे। वृषभ राशि के जातकों के विघ्न हर्ता हरेंगे विघ्न। आपके लिए कल बन रहे इन शुभ योगों का फायदा आपको काफी अच्छा मिलने वाला। देखिए, वृषभ राशि के जातकों की सामाजिक क्षेत्र में व्यक्तित्व निखरता चला जाएगा, धन वृद्धि के शुभ संयोग बनने लगेंगे। और वृषभ राशि के जातकों की कुंडली में चंद्र ग्रह की मजबूत स्थिति होती है और भगवान शिव का भी आशीर्वाद आपको मिलने वाला है दोस्तों। इसके साथ ही शुक्र अपना नक्षत्र परिवर्तन करते हैं। जो पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है दोस्तों वो 27 नक्षत्रों में से 20वां नक्षत्र माना जाता है और शुक्र अपने ही नक्षत्र में पावरफुल हो जाएंगे कल अत्यधिक पाँच बजकर छह मिनट पर। ऐसे में शुक्र लग्जरियस लाइफ के कारक माने जाते हैं। प्रेम, सौंदर्य, मान सम्मान, फेम, धन दौलत, ये तमाम चीजें शुक्र देते हैं। तो ऐसे में वृषभ राशि के जातकों पर जबरदस्त कृपा बरसने वाली है दोस्तों। इसके साथ ही लक्ष्मी नारायण राजयोग का भी निर्माण होने जा रहा है, जिसका प्रभाव भी आपके जीवन में खूब उन्नति और खूब तरक्की लेकर आ रहा है। अब जानेंगे हम उनतीस जनवरी का दिन आपके लिए किस प्रकार बीतेगा और आप किस प्रकार सावधानियां बरत सकते हैं, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए, उनतीस जनवरी का दिन आपके लिए बेहद खास तो है, इसके साथ ही आपकी शुभ सुविधाओं को बढ़ाने वाला भी दिन रहने वाला है। आप अपनी जरूरत की वस्तुओं पर अच्छा खासा धन भी खर्च करेंगे, लेकिन आप बड़ों की सलाह पर ही चले तो आपको फायदा होगा, आपके लिए बेहतर रहने वाला है। आपको जल्दबाजी में किसी काम को करने से बचना होगा। व्यक्तिगत विषयों पर आपका पूरा फोकस रहने वाला है, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। पैतृक संपत्ति संबंधित मामले में आपको ढील देने से बचना होगा दोस्तों, यानी अपनी प्रॉपर्टी को अपनी निगरानी में रखना आपके लिए बहुत जरूरी है। आपका कोई विरोधी आपको परेशान करने की पूरी कोशिश रचा हुआ है दोस्तों। ऐसे में आपने किसी नए घर को खरीदने का सोचा है तो आपकी वह इच्छा भी पूरी होने वाली है। इच्छाएं तमाम पूरी होंगी, परंतु आपकी धन दौलत प्रॉपर्टी पर आपके शत्रुओं की पैनी नजर होगी, जिसकी वजह से आपको वो परेशानियां भी दे सकते हैं। ऐसे में उन शत्रुओं से बचने के लिए शिवलिंग पर दूध में काले तिल डालकर अर्पण करने से सभी शत्रु समाप्त होते हैं जीवन में। साथ ही अपने घर के बाहर मैन दरवाजे की चौखट पर एक दीपक रोज प्रज्वलित करने से भी तमाम तरह के संकट शत्रु दूर चले जाते हैं। तो कमेंट बॉक्स में जय महादेव जरूर लिखे दोस्तों।